नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोहित और आप देख रहे हैं Beegroo Music Series. तो दोस्तों, आप लोगों को ये चार Subwoofer दिखाई दे रहे होंगे। तो आज का जो टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और जो मेरे भाई आज के टाइम में एक नया Subwoofer लेने की सोच रहे हैं या जिन्होंने कुछ पीछे गलत ख़रीदा है, कुछ भी ऐसा वैसा, तो उन लोगों के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो ये होने वाली है, क्योंकि इस टॉपिक पे I think मैंने भी कभी ढंग से बात नहीं की है और आप लोगों को किसी ने बताया भी नहीं होगा, क्योंकि ये टॉपिक ही ऐसा है, इसके बारे में कभी खुल के बात की ही नहीं जा सकती और ना ही बड़ी से बड़ी कंपनियां भी अपनी स्पेसिफिकेशन में इसको शो करती हैं, कभी भी शो नहीं करती इन सब चीज़ों को। और काफ़ी सारे भाई ये सोचते हैं कि एक Subwoofer के अंदर भी क्रॉस कटिंग अगर जो होती है तो वो कैसे होती है, ठीक है। तो आज का यही टॉपिक है हमारा। ये जो आप दो ब्रांड देख रहे हो, crown audio है हो गया हमारा और ये एक xpider audio, दोनों ही बहुत अच्छे ब्रांड है। अब ये मत सोचना कि मैं अगर जो ये चीज़ें मैं करके भी बताऊंगा तो ये कंपनियां बेकार हैं। ये कंपनियां बहुत अच्छी हैं, लोगों की गाड़ियों की खिड़कियां जो होती हैं वो हिलाई हैं, घरों के शीशे हिलाए हैं इन दोनों कंपनियों के Subwoofer ने। काफ़ी सारी वीडियोज़ में आप देख भी सकते हो। तो सबसे पहले हम बात करते हैं Subwoofer के जो वो मेन बात है मैग्नेट, ठीक है। अब काफ़ी सारे भाई ये पूछते हैं कि मैग्नेट का साइज़ क्या है। उन्होंने साइज़ पूछा और एक दुकानदार ने या किसी यूट्यूबर ने या किसी कंपनी वाले ने उन्होंने बताया 155 की डबल मैग्नेट है, ठीक है। अब ये 155 की डबल मैग्नेट है, ये भी 155 की डबल मैग्नेट है और ये भी 155 की डबल मैग्नेट है, ये भी 155 की डबल मैग्नेट है, ठीक है। अब ये तो हो गया साइज़ इसका ऐसे 155। उसके बाद आती है इनकी हाइट, ठीक है। काफ़ी सारे Subwoofer में आपको हाइट कम मिलती है, जिसकी वजह से हमें Subwoofer की जो है वो क्रॉस कटिंग आप उसको मान सकते हो, क्योंकि मैग्नेट का साइज़ छोटा है तो वो सस्ती है मैग्नेट, ठीक है। उसके बाद जो सेम चीज़ आती है क्रॉस कटिंग वाली बोल सकते हो आप, या फिर काफ़ी सारी चीज़ें आप इसको बोल सकते हो। मैं आपको एक नॉर्मली एग्जांपल देके समझाता हूँ। ये मैग्नेट है हमारी Y26, ये मैग्नेट है हमारी Y28, ये मैग्नेट है हमारी Y30 और ये मैग्नेट है हमारी Y32, ठीक है। अब ध्यान से देख लो, दोबारा एक बार कर देता हूँ मैं। चलो उधर से शुरू करते हैं, ठीक है, इधर से ही शुरू करते हैं। वैसे उधर से भी कर दिया, इधर से भी कर देता हूँ दोबारा। ये अपनी हो गई। आप कंफ्यूज मत होना, मैं इस तरफ से शुरू कर रहा हूँ क्योंकि मेरा यहाँ इस तरफ से थोड़ा ध्यान रहेगा, तो इस तरफ से ही शुरू करता हूँ मैं। ये हो गई हमारी Y26, magnet का ग्रेड बता रहा हूँ आप लोगों को, Y26, Y28 और Y30 और ये अपनी Y32, ठीक है। तो अब क्या फ़र्क है, साइज़ एक है, ठीक है, चारों के चार Subwoofer का साइज़ एक है, ये चीज़ ध्यान से समझना। ये Y28 जो है, और सॉरी Y26 हो गई है अपनी, इससे अच्छा परफॉर्म करेगी Y28, ठीक है, इससे भी अच्छा परफॉर्म करेगी Y30 और इससे भी अच्छा परफॉर्म करेगी Y32। अब ये हमारे मैग्नेट का ग्रेड है। अब इस ग्रेड से क्या फ़र्क पड़ता है, अब मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ। हमारे Subwoofer की वॉइस कॉइल होती है, आप उसको निकाल के आप किसी amplifier पे लगाओ, आपको कोई आवाज़ नहीं आएगी, ठीक है, नॉर्मल सी बात है। उसको निकाल लो Subwoofer से और amplifier पे लगा दो, आपको बस ये शो होगा कि हमारी कॉइल हीट हो रही है और वो थोड़ी देर बाद जल गई, इतना आपको पता लगेगा। अब जो कॉइल होती है हमारी, वो मैग्नेटिक, जब वो मैग्नेटिक फील्ड में आती है तभी वो काम करती है, तभी वो अपना चल के दिखाती है कि हाँ भाई मैग्नेटिक फील्ड के अंदर आई हूँ, जो मेरे को इनपुट दी गई है अब मुझे वो उसको निकाल के देना है, ठीक है। अब जितना जितनी ज़्यादा मैग्नेट फील्ड उसके अंदर होगी उस मैग्नेट में, मतलब उस कॉइल को मिलेगी मैग्नेट से, तो उतना ही ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करेगी कॉइल। ये अपना Y twenty six, Y twenty eight, Y thirty, Y thirty two. अब ये जो चीज़ है, ये Subwoofer जो होगा ये सबसे ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करेगा। अब काफ़ी सारे भाई ये पूछेंगे कि भाई हमें कैसे पता लगेगा कि मेरे को वाई ट्वेंटी सिक्स मिली है या वाई ट्वेंटी फोर मिली है, वाई ट्वेंटी एट मिली है, थर्टी मिली है, थर्टी टू मिली है। आप लोग नहीं पता लगा सकते मेरे भाइयों। अब जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं उन्होंने क्या किया है, पहले Subwoofer इनके बहुत अच्छा परफॉर्म करते थे, आप लोगों ने शायद देखा भी होगा, नोट भी किया होगा, तो बहुत ही अच्छा चलते थे पहले के जो पुराने Subwoofer थे। अब वो सेम चीज़ बना रहे हैं लेकिन वो परफॉर्मेंस नहीं मिल पा रही। ऐसा क्या हो गया कि जिसकी वजह से ये इतना इतनी झोल झाल हो रही है। अब वहाँ वही चीज़ आती है कि वहाँ उन्होंने क्वालिटी को कम कर दिया है सभी चीज़ों में। जैसे मैग्नेट है, मैग्नेट का ग्रेड कम कर रहे हैं या मैग्नेट का साइज़ कम कर रहे हैं, और जैसे ये हाइट है मैग्नेट की वो कम कर देना। ये वैसे एग्जाम्पल के लिए आपको बता रहा हूँ कि कंपनियाँ क्या करती हैं, हाइट कम कर देना या मैग्नेट का साइज़ थोड़ा सा छोटा कर देना, दिखने में आपको वही लगेगा लेकिन अगर छोटा सा साइज़ होगा आपको पता भी नहीं लगेगा, ठीक है। या फिर ग्रेड चेंज कर देना। तो वहाँ से जो कंपनियाँ हैं वो क्रॉस कटिंग करती हैं, जिसकी वजह से हमें तो लगता है कि चीज़ हमने अच्छी ली है बट वो अच्छी निकलती नहीं है कभी भी। फिर उसके बाद आती है हमारी वॉइस कॉइल, ठीक है। जैसे ही हमारी वॉइस कॉइल जितनी जल्दी हीट होगी उतना ही जल्दी हमारा Subwoofer परफॉर्म कर, मतलब अच्छा परफॉर्म नहीं करेगा। जितनी हीट होगी कॉइल और जितनी ठंडी होगी वो उसी हिसाब से परफॉर्म भी करता है। ये सबसे बड़ा फ़र्क रहता है इस चीज़ में कि अगर जो कॉइल हीट है तो परफॉर्मेंस पे फ़र्क पड़ता ही पड़ता है।
तो हाई टेम्परेचर वायर लगाते हैं वॉइस कॉइल में, काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं जिसकी वजह से ये तो देखो अभी तो टॉपिक हमारा सिर्फ मैग्नेट का है कि मैग्नेट का टॉपिक है, उसके अलावा बहुत सारी चीज़ें होती हैं। कोन होती है, बास्केट होती है, अगर बास्केट हल्की है तो वाइब्रेशन करेगी बास्केट, उसकी वजह से ही फ़र्क पड़ता है। कोन हल्की है तो ठक ठक की आवाज़ें ज़्यादा आएंगी, वो क्लियर बेस नहीं मिल पाएगी। स्पाइडर हल्की है तो भाई सस्पेंशन अच्छे से काम नहीं करेगा उसका। तो काफ़ी सारी चीज़ें इसमें मिलती हैं जिसकी वजह से क्रॉस कटिंग की जा सकती है और वो आप लोगों को नहीं पता लगता। तो आज सबसे मेन टॉपिक हमारा यही था कि जो मैग्नेट होती है, मैग्नेट का सबसे बड़ा रोल होता है। ये हमारी Y26 हो गई, ये हमारी Y28, ये हमारा 30, ये हमारी 32। ये सबसे कम परफॉर्म करेगा, ठीक है। फिर ये उससे ज़्यादा करेगा, ये उससे ज़्यादा करेगा, ये उससे ज़्यादा करेगा। और दिखने में तीनों चारों Subwoofer बिल्कुल सेम है, कोई फ़र्क आप लोगों को इनकी मैग्नेट में नहीं दिखाई देगा, लेकिन पावर का फ़र्क रहेगा। यही चीज़ें मैं आप लोगों को स्टार्टिंग से बोलता आता हूँ, चीज़ों को चीज़ों को समझ के चीज़ों को अगर जो लेते हो तो ज़्यादा अच्छा हमारे लिए वो रहता है। बाकी और टॉपिक पे बात करेंगे, अगर जो आप लोगों को किसी और टॉपिक पे बात करनी है या वीडियो बनवाना चाहते हो तो कमेंट करके मेरे को एक बार बताना। अगर जो ये वीडियो अच्छी लगती है आप लोगों को तो वीडियो में वीडियो का भी बताना कि आपको ये अच्छी लगी है। तो उम्मीद है दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगे तो लाइक करना, बुरी लगे तो डिसलाइक करना। और जो मेरे नए भाई हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तब तक के लिए आप लोगों से अलविदा लेता हूँ, बाय बाय।